Hello guys, you are going to learn for forever. Learn for forever welcomes you.
Good morning dear students and respected parents. आज की अपनी ये थर्ड worksheet है, मैथ सब्जेक्ट है आज, और ये एट्थ क्लास की होगी। इससे पहले दो worksheet हम कर चुके हैं जिसमें हमने प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं और परिमेय संख्याओं को बड़ी आसानी से और आसान शब्दों में मैंने आपको समझाया है। वीडियो अवेलेबल है, प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। और आज इस worksheet को करते हैं, इसमें जानेंगे ऋणात्मक परिमेय संख्याएं क्या होती है। एक हम मैंने पढ़ा था बच्चों, हमने पूर्णांक संख्याएं। पूर्ण संख्याएं कब होती हैं? जैसे मान लीजिए आपको प्लस में टेम्परेचर नापना है ठंडे प्रदेश में, तो आप बता देंगे कि टेम्परेचर बत्तीस डिग्री है। लेकिन अगर टेम्परेचर माइनस में चला गया तो आप उसको कैसे नापेंगे? फिर आप नापेंगे ना कि टेम्परेचर छः डिग्री माइनस में है। तो जिन संख्याओं में माइनस भी जुड़ जाए वे संख्याएं बन जाती हैं पूर्ण। अगर माइनस नहीं होता, सिर्फ प्लस प्लस मापते और माइनस नहीं नाप पाते, तो क्या ये पूर्ण होती? नहीं, हमारी माप अधूरी रह जाती ना, कि हमारे पास तो अंक ही नहीं है, पता ही नहीं हम कैसे नापे माइनस का टेम्परेचर। तो जब माइनस की संख्याएं भी जुड़ जाती हैं, माइनस में भी आप कैलकुलेशन करते हैं, नंबर जोड़ते हैं, तो वो बनती हैं पूर्ण संख्याएं। ठीक है, और इस तरीके से प्राकृतिक संख्याएं, सभी संख्याएं प्राकृतिक हैं, एक से लेकर जितने भी गिने, लेकिन जब उनमें हम जीरो जोड़ देते हैं तो वे बन जाती हैं पूर्ण पूर्ण संख्याएं। जोड़ने के बाद पूर्ण संख्या बन जाती हैं, और ये माइनस वाला जोड़ देने के बाद ये पूर्णांक बन जाती हैं। परिमेय संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो बटे में होती हैं, पी अपॉन क्यू के फॉर्म में। चार बातें जानी आपने यहाँ पे। प्राकृतिक संख्या मतलब हर संख्या एक दो तीन चार पाँच, ये सब क्या है? प्राकृतिक संख्या। इसमें जब आपने जीरो जोड़ दिया तो ये कौन सी बन गई? ये बन गई पूर्ण संख्या, पूर्ण हो गई ये। जीरो जोड़ने के बाद संख्या कौन सी हो गई? पूर्ण संख्या हो गई। और जब इसमें आपने माइनस का नंबर भी जोड़ दिया इन संख्याओं में, अभी तक इसमें माइनस नहीं जोड़ा है हमने, सिर्फ जीरो जीरो जोड़ा है तो ये पूर्ण हो गई, माइनस जोड़ दिया तो पूर्णांक हो गई। और कोई भी संख्या जब पी क्यू के फॉर्म में होती है, बट्टे में होती है, हाँ छः एक बटे चार, तो ये बन जाती है परिमेय संख्याएं। आपने चार संख्याएं देखी, प्राकृतिक पहली, इसमें जीरो जोड़ा जोड़ा तो ये पूर्ण, दूसरी इसमें माइनस जोड़ा, माइनस वाली संख्या भी जुड़ गई तो ये पूर्णांक थी, तीसरी संख्या है ना माइनस वाली, और ये बटे में, सॉरी पी क्यू, ठीक है, <clears throat> सॉरी, तो ये होंगी टोटल चार संख्याएं। अब आगे पढ़ते हैं, देखिए समझिए इसको भी, इसको भी मैं अच्छे से समझाऊंगा आपको, इसके क्वेश्चन आंसर लिख के दूंगा आपको। ऋणात्मक परिमेय संख्या, हमने सिर्फ परिमेय संख्याएं पढ़ी थी, ऋणात्मक नहीं पढ़ी थी, ठीक है, वो पढ़ते हैं। ऋणात्मक क्या होती है, जैसे मान लीजिए ईशा ने बैंक से पंद्रह सौ रुपये निकाले, तो कैसे दिखाएगा पर्ची में, पर्ची निकलती है ना एटीएम से जब पैसा निकालते हैं तो वहाँ पे हो जाता है, वो कैसे दिखाता है, माइनस में, है ना, माइनस दिखाता है, रेड कलर में दिखाता है ना डेबिटेड वाला। पेट्रोलियम की खान समुद्र तल से बीस पूर्णांक तीन बटे पाँच, यानी कि अब इसको कैसे किया जाता है पता आपको, एक सौ बीस को पाँच से गुणा करेंगे तो बारह पच्चीस साठ और तीन तिरसठ, कितने हुए, बारह पच्चीस साठ, यानी कि छः सौ, छः सौ तीन बटे पाँच। तो ये टोटल ऐसे हो जाता है। इसको अगर हम खोलेंगे तो छः सौ तीन बटे पाँच, है ना, इसका मतलब ये निकलता है। तो इतने हाइट, यानी कि ये स्थल का लेवल है, धरातल का लेवल, इससे इतना गहराई में जाएंगे आप तो आपको मिलेगा पेट्रोलियम, ठीक है। तो क्योंकि आप नीचे जा रहे हैं, समुद्र तल से, स्थल के लेवल से नीचे जा रहे हैं, तो इसको गणितीय रूप में इस तरीके से लिखा जाएगा, माइनस लगा के, ठीक है। दीक्षा के एक बटे चार नाली में गिर गए, मतलब दीक्षा के पास जो पैसे थे, ये पैसे मान लीजिए दीक्षा के पास एक बटे चार, मतलब कि चार का एक हिस्सा, यानी कि एक रुपया, एक बटे चार, सॉरी एक बटे चार का मतलब, एक बटे चार का मतलब है बच्चों कि एक में चार हिस्से करने हैं, तो कितना होगा, ट्वेंटी फाइव पैसे। मान लीजिए एक रुपया है, ये रुपया लिखा है ना, तो एक रुपये में सौ पैसे होते हैं, और सौ पैसे का पच्चीसवां हिस्सा कितना होगा, मतलब चौथा हिस्सा पच्चीस पैसे, तो उसके पच्चीस पैसे गिर गए। तो इसको कैसे लिखेंगे हम, माइनस में लिखेंगे ऐसे, एक minus, minus one upon four, कि मतलब पच्चीसवां हिस्सा यानी कि ट्वेंटी फाइव पैसे गिर गए पानी में, नाली में, जो भी है। अगला देखिए, शॉपिंग मॉल में मेरी मोटरसाइकिल दो मंजिल नीचे की पार्किंग में खड़ी है। फिर वही बात कि ये लेवल की बात कर रहा है, सब है ना, एक तो फ्लोर होता है ना, जीरो फ्लोर बोलते हैं जिसको, जिस जो धरातल के लेवल का है। लेकिन यहाँ बात हो रही है कि शॉपिंग मॉल में मेरी मोटरसाइकिल दो मंजिल नीचे खड़ी है, धरातल से भी दो मंजिल नीचे पार्किंग बनती है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स में देखा होगा आपने। तो एक मंजिल नीचे पार्किंग, फिर दो मंजिल नीचे, यहाँ पे भी ऐसे घूम के जाने का गोल रास्ता होता है नीचे जाने का, है ना, इस तरीके से।
जब तो मोटरसाइकिल ऐसे चढ़ेगी, ठीक है। यहाँ पे बाइक खड़ी है, इस तरीके से बता दिया यहाँ पे इन्होंने। लद्दाख का तापमान शून्य से सोलह अंश कम था, जैसे कि पूर्णांक संख्या हमने पढ़ा है तो हमें माइनस में भी टेम्परेचर मापना है। तो अब हम देखते हैं कि यहाँ हमारा टेम्परेचर कितना हो गया, शून्य से कम है तो माइनस सिक्सटीन डिग्री हो गया। समझ रहे ना, आई होप आप समझ रहे होंगे। अगला देखते हैं, उपरोक्त उदाहरण अनुसार परिमेय संख्याएं पूर्ण हो या भिन्नात्मक। परिमेय संख्याएं पूर्ण हो यानी कि जैसे दो बटे चार हो, है ना, या भिन्नात्मक हो। ये धनात्मक तथा ऋणात्मक भी होती हैं। हाँ, जैसे ये दो बटे चार क्या है, धनात्मक है, और ऋणात्मक मतलब हमने देखा जैसे माइनस में टेम्परेचर देख लिया हमने, एक बटे चार गिर गए उसको, उसको देखा तो माइनस में है। ये होती हैं। एक परि ऐसी परिमेय संख्या जो ना तो ऋणात्मक है और ना ही धनात्मक, ना इस तरीके की है और ना इस तरीके की है, वो है शून्य। शून्य जो है एक बैलेंस स्थिति में है, ना इसके पास प्लस में है कुछ, ना इसके पास माइनस में है कुछ, समझ रहे हैं? शून्य है बिल्कुल। आपके जेब में कुछ भी नहीं है, मतलब पैसा नहीं है, तो ना आपके ऊपर कर्जा है और ना आपके जेब में पैसा है, कर्जा भी तो नहीं है, समझ रहे हैं? वही बात मैं एक बार दोबारा यहाँ समझाता हूँ आपको। देखिए प्रश्न बताएं, माइनस छब्बीस बड़ा है या माइनस सात बड़ा है, ठीक है। चलिए ये पढ़ के समझेंगे तो आप समझ लेंगे, वैसे मैं समझाता हूँ। आप आपके जेब में, या फिर यूं समझिए कि एक आपके पास छब्बीस रुपये कर्जा है और आपके एक दोस्त के पास सात रुपये कर्जा है। अब आप बताइए कौन बड़ा हुआ दोनों दोस्तों में? जिसके पास ज़्यादा कर्जा है वो बड़ा होगा या जिसके पास कम कर्जा है वो बड़ा होगा? तो जिसके पास लोड ज़्यादा है, छब्बीस रुपये उसके पास माइनस में है, छब्बीस रुपये उधार ले रखे हैं उसने अपने दोस्तों से, कर्जा ले रखा है किसी से भी, और एक ने ले रखा है सात रुपया, तो दोनों में से ज़्यादा बर्डन किस पे है? ऑब्वियसली इस पे है ना, माइनस में छब्बीस ज़्यादा है ना, कर्जे में ज़्यादा छब्बीस है ना। आप देखिए ना, ये एक होता है प्लस में, शून्य होता है बैलेंस, है ना। अब ये इससे माइनस जब जाएंगे आप तो minus one, minus two, minus three, minus four ऐसी गणना होगी ना। तो ये तो छः और सात माइनस पे ही रुक जाता है, लेकिन ये वाला बंदा माइनस में कहाँ तक पहुँच जाता है, और नीचे जाता है, सत्ता छब्बीस तक जाता है। तो कर्जे में छब्बीस ही ज़्यादा है ना, तो बड़ा लोड इस पे ही है। अब एक बार इसको पढ़ के समझिए। दो परिस्थितियां हैं, एक में चिंटू को छब्बीस का नुकसान हो रहा है और पिंटू को सात का नुकसान हो रहा है। कौन सी परिस्थिति में आपको अधिक नुकसान हो रहा है? तो ऑब्वियसली बात है चिंटू को छब्बीस का नुकसान, यानी कि वो माइनस में कितना जा रहा है, छब्बीस।
भाई साहब वो तो ज़्यादा टेंशन में आ जाएगा। और पिंटू को मात्र सात रुपये का ही हो रहा है माइनस में, उसको कम नुकसान हो रहा है। तो बड़ा नंबर कौन सा है? छब्बीस में, अतः सात बड़ा है, समझिए इसको कम नुकसान हो रहा है, सात रुपये कोई बात नहीं, और इसको छब्बीस, अरे यार छब्बीस रुपये कैसे दूंगा, ज़्यादा है, बड़ा नंबर है, माइनस में है, घाटे में है, कर्जा है ये, समझ रहे हैं? आई होप समझ रहे हैं। तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कि हाँ सर आपका पढ़ाया हुआ समझाया हुआ हमें समझ में आया, मुझे पढ़ के अच्छा लगेगा। अपना नाम जरूर लिखिएगा कमेंट में, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। अगला हिस्सा देखते हैं। आ, ये क्या आपको पता है कि परिमेय संख्याएं ऋणात्मक कब होती हैं? जी हाँ, जब अंश और हर में विपरीत चिन्ह प्लस या माइनस लगे हो तो अंश या हर में, जैसे पी क्यू के फॉर्म में होता है ना, अगर इन दोनों में से किसी में भी माइनस लगा हो, ठीक है, तो वो क्या हो जाती है? ऋणात्मक। परिमेय संख्याएं ऋणात्मक हो जाती हैं, ठीक है। परिमेय का याद रखिए, पी से लिंक कर दीजिए इसको, पी और क्यू के फॉर्म में होती हैं, मतलब बटे में होती हैं परिमेय, ठीक है। आइए ऋणात्मक परिमेय संख्याओं के कुछ अन्य उदाहरण, उदाहरणों को समझें, ठीक है, समझ लेते हैं। कौन सी संख्या बड़ी है? ये बड़ी है, ये बड़ी है। तो बच्चों इसको देखिए, ऐसे समझिएगा, माइनस पाँच बटे सात, यानी कि सात में से माइनस सात में से माइनस पाँच, और यहाँ क्या कह रहा है कि माइनस सात में से पाँच, तो बड़ी संख्या कौन सी हुई? ऑब्वियसली ये बड़ी हुई, ठीक है। चलिए अभी इसको एक बार दोबारा मैं समझाता हूँ आपको।